नमस्कार, आप देख रहे हैं VMR Bharat TV और मैं हूं आपके साथ कीर्ति सिंह। आइए नजर डालते हैं खबर की ओर। पूर्व संसदीय सचिव एवं राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के प्रदेश महासचिव राजस्थान रामस्वरूप कसाना से खास मुलाकात। रीट परीक्षा के घोटाले को लेकर एवं राज्य में बिगड़ती कानून व्यवस्था को लेकर राजस्थान की कांग्रेस सरकार पर जोरदार हमला बोला।
हमारे आज हमारी टीम मौजूद है कोटपुतली में। कोटपुतली में आज बात करेंगे हम पूर्व संसदीय सचिव, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के प्रदेश महासचिव रामस्वरूप कसाना जी। कसाना जी साहब, ये जो अब तक के जो रीट का जो घोटाला हुआ है उसके बारे में, जो महा घोटाला ही मानिए आज तक का इतिहास में, उसके बारे में आपकी पार्टी और आपका क्या कहना है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि जब से 2018 से कांग्रेस पार्टी बनी है, जब से घोटालों के अलावा कुछ हुआ ही नहीं राजस्थान के अंदर। और जो रीट के अंदर आप ये लोग आप सोच सकते हो जिस प्रकार की जो ऐसी कारस्तानी की गई और जिस प्रकार से बच्चों के भविष्य के साथ जो खिलवाड़ किया गया है, कई माता पिता तो ऐसे भी हैं जो अपना पेट काट काट के अपने बच्चों को शिक्षा के लिए, परीक्षा देने के लिए, जिनके पास अगर धन भी नहीं था तो वो इधर उधर से कहीं कहीं भी अंगूठा लगा के और उनको परीक्षा केंद्र पर भेज रहे थे। उनको एक आस थी, एक उम्मीद थी कि आने वाले समय में उनका बच्चा अगर इसमें पास होता है और कामयाब होता है तो उसका परिवार चलेगा। लेकिन जिस प्रकार से राजस्थान के अंदर आ, मैं आपको कहना चाहूँगा, हर पेपर, जितने भी पेपर हो रहे हैं, एग्ज़ाम से पहले वो लीक होते हैं, लोग दलालों का बोलबाला है, मन में आए जैसे पैसे लगाने की बात करते हैं, मंत्री ऐसे बने हुए हैं जो अपने पुत्र वधू पुत्र इनके अलावा किसी की तरफ उनका ध्यान नहीं है। पूरे राजस्थान के अंदर जिस प्रकार का जो माहौल तैयार है, वो आज ऐसा माहौल मैं मैं समझता हूँ कि राजस्थान में ऐसा कहीं भी कभी भी नहीं हुआ। आज हमारी बेटियाँ सुरक्षित नहीं, आज हमारे बच्चों को जो बेरोजगारी के नाम पे आपने रीट का एग्ज़ाम दिलाने की बात की, लेकिन उसको भी लीक करके और फिर उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ किया। प्रशासन नाम का कोई भी पूरे राजस्थान में, जहां लोग ये कहा करते थे कि थाने में जाएं तो एक श्लोक लिखा हुआ था कि पुलिस के अंदर आमजन में विश्वास और अपराधियों में भय, लेकिन उस श्लोक को राजस्थान की सरकार ने ये बना दिया, आमजन में भय और अपराधियों में पुलिस के प्रति विश्वास। ऐसा माहौल पूरे राजस्थान में बना हुआ है। और उसी के साथ साथ एक बात और कहना चाहूँगा कि जिस प्रकार से जो बच्चों के भविष्य के साथ जो खिलवाड़ हुआ है, उसके लिए पूरी कांग्रेस पार्टी को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। और जो 2023 है, इनमें पहले भी इनको आईना तो दिख चुका है, लेकिन और भी बड़ा इनको आईना दिखाया जाएगा। आरएलपी पार्टी पूरे जोर शोर के साथ, हमने पहले भी कहा था और आज भी कहना चाहूँगा कि आरएलपी पार्टी पूरे राजस्थान में, चाहे राजस्थान का युवा हो, चाहे राजस्थान का बुजुर्ग हो, चाहे कोई राजस्थान में जहाँ भी महिलाओं की बात हो, आज सब राजस्थान और सम्मान हमें मिला है। और जिस प्रकार से वोट हमें मिले हैं, मैं समझता हूं कि आने वाले 2023 में नया इतिहास राजस्थान में लिखा जाएगा और वो आरएलपी पार्टी के पक्ष में होगा।
नहीं, मैं एक क्वेश्चन और सर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। अभी मैंने बहुत सारे जो कांग्रेसी नेता हैं मारवाड़ की तरफ से उनसे स्टेटमेंट भी आया कि सर आप जो हनुमान बेनीवाल जिस तरीके से काम कर रहे हैं वो आगे आने वाले लिए कांग्रेस के लिए खतरा, वो आप उसके लिए आप क्या कहना चाहते हैं जनता को?
देखिए, मैं सबसे पहले तो ये बताना चाहूँगा कि आरएलपी पार्टी ने, आपने देखा होगा कि पहले जब पंचायत चुनाव होते थे, नगरपालिका चुनाव होते थे, तो ये कांग्रेस और बीजेपी वाले लोग टिकट दे के घर जाकर बैठ जाते थे। लेकिन जब से आरएलपी पार्टी ने चाहे पंचायत राज चुनाव हो, चाहे नगरपालिका चुनाव हो, जब से हम चुनाव में आए और जब हम लोगों के घर घर जाने लगे, उसके बाद आपने देखा होगा कि चाहे कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता हों और चाहे भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं, वो सब गांवों में जाने लगे। और मुझे तो खुशी है कि मैं जब भरतपुर और अलवर का जब प्रभारी बना तो मुझे वहाँ सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की हुई कि लोग ये कहने लगे कि धन्यवाद बेनीवाल जी को कि कम से कम हमारे जिसको हमने एमएलए चुना वो पहले कभी आया या नहीं आया होगा, लेकिन आरएलपी पार्टी ने उन्हें हमारे गांव में भेजने का काम किया। आज आरएलपी पार्टी के परमादरणीय सम्मान्य जो मुखिया जी, जो बेनीवाल जी हैं, वो आज आम आदमी में एक विश्वास कायम तभी हो पाता है तब आप लोगों के लिए काम करें। और पूरे आरएलपी परिवार जो पार्टी है वो लोगों के सुख और दुख के भागीदारी बने हुए हैं। हम इन सब राजस्थान के जितने भी वासी हैं उनको अपना मानते हैं और उनके दुख और सुख में ये समझते हैं कि जहाँ भी हम लोग कोशिश करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा ये संभावना व्यक्त करते हैं कि उनके सुख और दुख के भागीदारी बने। कहीं भी राजस्थान में जिस प्रकार के जहाँ भी अत्याचार होते हैं, चाहे अभी आपने देखा होगा कि अलवर के अंदर जिस प्रकार से एक बच्ची का जो अब बलात्कार हुआ, उसमें भी सबसे पहले आरएलपी पार्टी ने विरोध दर्ज किया। और यहाँ तक कि आने वाले समय में जिस प्रकार से हमारे जो बेरोजगार भाइयों के ऊपर फिर से इस सरकार ने डायरेक्ट लठ नहीं चला के और बैक में जो दलालों के द्वारा इनके ऊपर लठ और गोलियां चलाई है, इनका खामियाजा भुगतने के लिए इस सरकार को तैयार रहना पड़ेगा। और जल्द से जल्द जैसे ही बेनीवाल जी का जो आदेश मिलता है उसके बाद में हो सकता है पूरे राजस्थान को जाम किया जाए और इनके जो दलाल हैं उनको घर घर से निकाला जाएगा। ये जो लोग बातें करते हैं कि हमारे जो युवाओं के साथ जिस प्रकार का इन्होंने जो घिनौना अपराध किया है उसके लिए इनको सज़ा ज़रूर मिलेगी।
चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे हमारे साथ आरएलपी के प्रदेश महासचिव रामस्वरूप कसाना जी। धन्यवाद सर।
Thank you.
ऐसी ही खबर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए VMR Bharat TV.